नमस्कार बच्चों, कैसे हो? सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। तबीयत कैसी है? एक मिनट में सही सेट कर लेता हूँ। ये क्या क्लास चालू होगी नहीं? ठीक है। अभ्यारण्य चल रहे थे, बहुत इजी टॉपिक है, इतना इजी टॉपिक है, बस रोज तीन चार तीन चार करेंगे, तीन दिन में अपना कंप्लीट हो जाएगा। india geography भी अब एक दो दिन में ही शुरू कर देंगे। थाने क्योंकि पढ़ाने से पहले थोड़ा सा पढ़ना पड़ता है। अगर नॉर्मल भी पढ़े ना तो भी इतना वक्त निकालना पड़ता है। मैं जितना पढ़ने के लिए निकाल रहा हूँ उतना आप देखने के लिए निकाल लो ना तो भी आपका काम हो जाएगा। सबसे पहले हमने पढ़े थे कौन से अभ्यारण्य? राष्ट्रीय। सबसे पढ़े थे राष्ट्रीय, कितने पढ़े थे? तीन, एक दो तीन। फिर हमने पढ़े थे राज्य। राज्य में एक अभ्यारण्य पढ़ा था मरु राष्ट्रीय उद्यान। इसमें राष्ट्रीय शब्द लग रहा है लेकिन ये है नहीं, यानी एक पढ़ लिया कौन सा? मरु राष्ट्रीय उद्यान। इसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है सरिस्का, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत। सरिस्का अभ्यारण्य, यो लो जी, यो लो गट पड़ा है गुरुजी। पांच सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर अलवर, सबको पता है सरिस्का अलवर, सरिस्का अलवर, सरिस्का अलवर। लगभग तो कई बार तो सीधा सीधा इनसे पूछ लेता है, ज्यादा माथापच्ची करता ही नहीं। अभ्यारण्य का दर्जा उन्नीस सौ पचपन, सबके याद नहीं रखने, ये मैन मैन रखने, सबके इतने याद नहीं रहेंगे, पचपन छप्पन और अठहत्तर सब सारे थोड़ी याद रहते, किसी के नहीं रहते भाई। इस अभ्यारण्य में भी हमने टाइगर प्रोजेक्ट चलाया था, ये ध्यान रखना। पहला टाइगर प्रोजेक्ट कहां चला था? पहला टाइगर प्रोजेक्ट चला था रणथंभौर, क्योंकि वो टाइगर अभ्यारण्य सबको याद है। कब? तिहत्तर में। ये कब चला? उन्नीस सौ अठहत्तर में। राजस्थान का सेकंड टाइगर प्रोजेक्ट सरिस्का में चला था, जिसमें अलवर, जयपुर ग्रामीण, कोटपुतली, बहरोड का क्षेत्र वर्तमान में शामिल है। यहां पर एक चीज पाई जाती है, हरा कबूतर। इन बोले टाबरो हरियल पक्षी, वैसे तो नागौरी उच्च भूमि में पाया जाता है, यहां भी पाया जाता है हरा कबूतर या हरियल पक्षी। कई इसके बारे में कहानी आती है, जमीन पर पांव नहीं रखता ये वो जो भी है, हमें कोई मतलब नहीं, हमें इतना ही रखना है कि हरे कबूतर हरियल पक्षी कहाँ जाए जाते हैं। बाकी मोर भी बहुत है वहां, बांदरिया तो हर जगह वही है। कुछ स्थान बड़े दर्शनीय, एक तो यहाँ भरतरी की गुफा है, क्योंकि भरतरी फेमस है तो हमें भी पूछा जा सकता है। एक यहाँ पांडुपोल हनुमान मंदिर है, पांडुपोल गुरुजी यो की है टाबरो अज्ञातवास के दौरान कौरव पांडव इन क्षेत्र में ही आया, पांडुपोल हनुमान मंदिर। और भीम गए घमंड हो गयो, अहंकारी हो गया था। हर व्यक्ति अहंकारी होता है किसी न किसी मामले में, हमें कई बार पता नहीं चलता कि मैं भी अहंकारी हूँ, कुछ बातें बताई जाती है तब पता चलता है भाई साहब अहंकारी तो मैं भी हूँ। तो भीम बड़ा अहंकारी था, तो हनुमान जी ने सोचा कहीं वो घमंड तो मैं तोड़ ही दूंगा। उसने क्या किया, हनुमान जी ने क्या किया, जहां से भीम गुजर रहा था वहां शयन मुद्रा में आगे सो गए।
और पूंछ आगे डाल दिया जिस रास्ते से भीम गुजर रहा था। भीम बोले महाराज, महाराज के जाने ही को नहीं हो। बोले वो नाका करो, वो नाका के करो, ऊपर कर उड़ जा। बोले ऊपर कर थोड़ी जाए करे, ये तो अपमान होता है किसी की पूंछ के ऊपर से जाना। बोले ठीक है तू नाक कर दे यार, मैं बूढ़ा आदमी हूँ। भीम ने हटाने की कोशिश की तो वो हटा नहीं। तब बोले वो मैं को नहीं हटा पाए हो, इसका मतलब आप तो कोई महान हो। बोले मैं मैं नहीं, मैं मैं हूँ हनुमान जी, रामायण काल में तो लड़ाई दंगा छोड़ दिया नहीं बता दियो तने, लेकिन थे आदमी ठीक हो, मैं थारी युद्ध भूमि में सहायता करूंगा। तो आपको पता है अर्जुन के रथ के ऊपर हनुमान जी विराजमान थे। वो जो शयन मुद्रा में हनुमान जी के है वो यही है, शयन मुद्रा में, एकमात्र शयन मुद्रा में हनुमान जी की मूर्ति है। नीलकंठ महादेव मंदिर, नीलकंठ महादेव मंदिर भी यही है। ओ थोड़ा सो यहाँ नृत्यरत गणेश जी मूर्तियां, गणेश जी यहाँ पग उठा रहा के वो नाश्ता गणेश है, नाश्ता गणेश कैस का ही ना। एक ताल वृक्ष भी है यहाँ, मांडव्य ऋषि की तपोस्थली है ताल वृक्ष। सर इंपॉर्टेंट पांडुपोल हनुमान मंदिर भरतरी, ये भी इंपॉर्टेंट है, कनपटे नाथों की संस्थली है। यहाँ एक पठार है अलवर में क्रास का और कांकनबाड़ी, वो यही है, कांकनबाड़ी दारा सिकोह से संबंधित है। नारायणी माता का मंदिर भी बड़ा फेमस है भाई, नाइयों की कुलदेवी नारायणी माता का मंदिर भी यही है, देखा होगा आपने, अभ्यारण्य के अंदर ही है, जयपुर से ज्यादा दूरी नहीं है। हरे कबूतरों के लिए फेमस है। हरा कबूतर एक नागौर के थावला गांव में भी पाई जाए, तिलोरा गांव में भी पाई जाए, अजमेर के तिलोरा गांव, तीन जगह पाया जाता है, वो लिखने में आ जाएगा। हरियलिया हरिल पक्षी कहते हैं, जो कहते हैं कि जमीन पे पांव नहीं रखता, ऐसी कहानी आती है। यहाँ एक घाटी है, काली करतूता थारी, काली घाटी, काली घाटी गुरुजी भीम की अट्ठे टाबरो मोर बहुत है। सागे सागे थे शॉर्ट में लिखे करो। सरिस्का अभ्यारण्य अलवर लिख दियो, पिचपन लिख दियो, हरिया कबूतर लिख दियो, काली घाटी लिख दियो, ये दो तीन नाम लिख दिया। फिर आन रिपीट मारो, नोट्स तो भी मिल ही जाता था, फिर आन रिपीट मारोगे गुरुजी ओ पिचपन के ओ के ओ के ओ, बस यही तैयारी करी जाएगी। अट्ठे टाइगर स्थानांतरण करियो, क्योंकि टाइगर प्रोजेक्ट चलाए तो एक बार का दो बाघ तो ले आगे छोड़ो उठे, तो टाइगर टाइगर 2008 में ले आगे छोड़ो बबली और सुल्तान, पड़ोसन बबली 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 और सुल्तान बागी रणथंभौर अभ्यारण्य में छोड़ी। तो पहली घटना ही बताओ इतनी को स्थानांतरण हुआ और आबाद हो गयो धीरे धीरे, बाघ तो घेरो है कोनी। एक छोटो सो एक अलग और बनायो सरिस्का ए, वो तो सरिस्का है, और एक है सरिस्का ए, क्योंकि एक नाम दो गया और इन दर्जो मिलियो अभ्यारण्य को 2012 में। राजस्थान का सबसे छोटा, पहले सज्जन आदमी, बहुत छोटो आदमी बन गया रहे सज्जन आदमी, और वो भी छोटो, पहले तो सज्जनगढ़ अभ्यारण्य से छोटो, बड़ो कौन सो मरु राष्ट्रीय उद्यान। अब जो कोई नहीं वो ए बन गयो तो ए छोटो है, सो छोटो ये बाद में बे बे ए आ ई ई शुरू है। तो सबसे छोटा है सरिस्का है, सरिस्का को नहीं है, सरिस्का है। सरिस्का अभ्यारण्य कहाँ है? मेरे साथ रिपीट मारो सर, अलवर में है। पिछवन में दर्जा मिला, हरिल पक्षी पाया जाता है, काली घाटी में मोर पाए जाते हैं, भरतरी है दूसरा टाइगर प्रोजेक्ट। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है, I M P O R T N T. Narayani माता नाइयों की कुलदेवी और नागनेची माता राठौड़ों की कुलदेवी, कंफ्यूज ना जी नारायणी और नागनेची के अंदर। पांडुपोल हनुमान मंदिर, सही मंदिरा में हनुमान जी की मूर्ति। सर क्या बात है, क्या बात है जट्टे, क्या बात है। अब मैं चलता हूं आपको एक ऊंचाई पे, ऊंचाई को नाम आ गया तो फिर अब्बू आ वही आओ बोले जी। माउंट आबू अभ्यारण्य, माउंट आबू अभ्यारण्य गठ है आबू में, सिरोही में। पहले 1960 में दर्जो मिलो, फिर छीन लियो दर्जो, फिर 2008 और पांचों दर्जो मिले, यहाँ चाले। अब सबसे ऊंचा अभ्यारण्य, सब ऊंची झील अठे, सब ऊंचो शहर अठे, सब ऊंची चोटी अठे, सब ऊंचो पठार अठे, सो क्यों ऊंचो ऊंचो सो क्यों आप सिरोही ने दे दियो कि थे राखो भाई, क्योंकि थे ऊंचा आदमी हो, थे ही राखो सारी चीज। अठे एक तो जंगली मुर्गला पाई जाए, के पूछो मुर्गला तो होता हो गया। पक्षियां की बहुत प्रजाति है। और प्रथम इको सेंसिटिव जोन, राजस्थान का प्रथम इको सेंसिटिव जोन जो है वो आबू को घोषित किया गया। एक सुंदर छिपकली पाई जाए है, पुबले फेरिस। गुरुजी वो नाम क्या याद हुए को यार, कर लिया नहीं, सुनी बहुत बता, छिपकलो दीवानो बहुत हुई छिपकली <laughs> तो सुनी छिपकली पुबले फेरिस, सुंदर छिपकली है। एक औषधि भी पाई जाती है आबू के अंदर, एसिस डिफ्लीपेरा ऐसे करके नाम है, तो थोड़ा याद रहे तो अच्छी बात है। नहीं नक्की झील को कौन सा घास नष्ट कर रहा है? कारा घास, यही हो जाएगा आसपास। लेंटाना एक घास और है जो स्थानीय अमेरिका का घास है, लेकिन यहाँ सुंदरता के लिए लगा है, वो भी नष्ट कर रहा है। तो विशेष बात नहीं है आबू अभ्यारण्य की, वो झीलों के अंदर आ गए, वही बात है, कोई एक छिपकली भलाई। अब एक अभ्यारण्य है जो तीन जिला में फैले है और उस अभ्यारण्य का नाम है कुंभलगढ़। साथ साथ में बस यही शॉर्ट में लिखता जाओ ताकि आगे रिपीट मारना है, फिर मेरा टॉपिक कंप्लीट होते ही। पहला कौन सा बताया था मैंने? सरिस्का, फिर सरिस्का है, फिर आबू कुंभलगढ़, तीन जिला के अंदर फैले टावर अभ्यारण्य हो गया कि तीन, एक दो तीन, ठीक है, तीन जिला के अंदर फैले। कौन सा कौन सा जिला? एक तो है राजसमंद, ठीक है सर, एक है पाली और एक थोड़ो सो है उदयपुर। दो तीन इसे अभ्यारण्य जो तीन तीन जिलों में, उनमें एक कुंभलगढ़ भी है। लगभग इकहत्तर में इसे अभ्यारण्य का दर्जा है। तो चीज याद है, बहुत बड़ी दूरी में यार, 610 वर्ग किलोमीटर था।
तो इनको मतलब कोई छोटी दूरी के अंदर को नहीं। एक तो बहुत घना जंगल है, कभी देखा होगा ना तो भाई साहब डर डर लागे रात ने जीजा तो। भेड़िया और लोमड़ी से ज्यादा भेड़िया देख रहे थे, भेड़िया लोमड़ी, लोमड़ी सी शकल का आदमी भी लोमड़ी, भेड़िया लोमड़ी की एक तो प्रजनन स्थली, प्रजनन स्थली के भेड़िया लोमड़ी बहुत है। इसी अभ्यारण्य में आप जाओ, इधर से चढ़ो ऐसे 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 ऐसे, वो बहुत ऊंचा है, बहुत टाइम लागे। और एक दुर्ग है वो देखिए थे जगह को नाम है कुंभलगढ़। वो एकदम ऊंचाई के ऊपर आज भी चढ़े तो आधी घंटा लग जाए। अभी टाइम अजय दुर्ग है, इसलिए तो इतिहास में सिर्फ एक बार शाहबाज खान ने इस दुर्ग को जीता था महाराणा प्रताप के समय। दुर्ग के अंदर आप प्रवेश करोगे, दुर्ग के अंदर एक महल बना हुआ है कटार की तरह, कटारगढ़। फिर अंदर जाओ बादल महल, बादल महल, फिर जूना कचहरी, वहीं पर महाराणा प्रताप का जन्म हुआ, यानी कुंभलगढ़ दुर्ग में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ, इसीलिए ये महाराणा प्रताप की जन्मस्थली माना जाता है। कौन सा अभ्यारण्य? कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। कुंभलगढ़ किलो थे चारों मेरू देख लिए, इतिहास की जानकारी ले ली। अब बोले पाछा चला, जब बोले यार पाछा इन्ने कौन चला, पाछा अपने पाली साइड में उतर जाओ। तो थे जी पाली साइड में वापस उतरोगा और अंग जंगला के बीच में ही एक सुंदर सा मंदिर है, रणकपुर के जैन मंदिर। भाई साहब असीम शांति, सुंदर मंदिर, मथाई नदी के किनारे सुंदर मंदिर है, बहुत सुंदर रणकपुर के जैन मंदिर इसी अभ्यारण्य के अंदर है। यहीं से दो नदियां निकलती है जो अलग अलग जाती है, बनास और साबरमती। एक तो बनास और एक साबरमती। साबरमती इधर जाती है, बनास इधर जाती है। साबरमती अरब सागर है, बनास जाती है बंगाल की खाड़ी की ओर। इसके अंदर ही चंदन वन पाए जाते हैं। आ कोई छोटी मोटी बात को नहीं है, देखो बहुत महंगा वन है चंदन, तो चंदन है भाई साहब, यह तो मिलता ही नहीं है असली चंदन वन। रणकपुर के जैन मंदिर। यहाँ एंटीलोप प्रजाति का एक चौसिंगा हिरण पाई जाए, एकमात्र है जो नर हिरण के चार सींग में, वो एकमात्र यही पाया जाता है। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य बड़ा इंपॉर्टेंट है, तीन जिलों के अंदर है, राजसमंद, पाली और ये भेड़िया लोमड़ी पाई जाए, चौसिंगा पाई जाए, एंटीलोप प्रजाति भेड़ल जकन बोले। इधर से कुंभलगढ़ दुर्ग, फिर इधर से रणकपुर के जैन मंदिर चौदह सौ चौवालीस खम्बे है, मथाई नदी के किनारे है। बाकी बातें इतिहास की है। और एक ये बनास और साबरमती दो नदियां कुंभलगढ़ दुर्ग से। क्या बात है सर, क्या बात है, मजा आ गया सर। जयसमंद अभ्यारण्य। अब जयसमंद जब मैं झील बता दी तो अभ्यारण्य अलग से क्यों बताऊं? क्यों? क्योंकि कोई अलग चीज इसके अंदर है ही नहीं, अभ्यारण्य है। कहां जयसमंद झील कहां गई? सलूम्बर में। पहले कहां थी? उदयपुर। हालियो दर्जो उन्नीस सौ पचपन में मिलियो। और जल चरांगी बस्ती है, क्यों? अभ्यारण्य है, झील है, जलचर आप ही हो गया, बस ठीक है। फिर एक अभ्यारण्य और आता है जिसका नाम है फुलवारी की नाल।
फुलवारी की नाल कित है सर? उदयपुर है। अरे माखी तू ना कहो यार, मैं आप ही गणाइया भैया। दो तीन जिला फैले, लेकिन मेन उदयपुर के अंदर है। उन्नीस सौ तिरासी में दर्जा मिला, ये तो नहीं याद रहा, बस फुलवारी नाल उदयपुर हो यार। फूल वर्ष भर फूल रहे, नाम कटा दियो फुलवारी नाल। वाह सर क्या बात है, वर्ष भर फुलवारी नाल, हरे भरे हरे फूल ही फूल रहे। महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कुंभलगढ़ है, कर्मस्थली ये अभ्यारण्य है। इसी क्षेत्र में रहे वो विकट परिस्थितियों के समय घूमे। तो महाराणा प्रताप की जन्मस्थली, जन्मस्थली कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ में जन्म हुआ और कर्मस्थली ओ। यहां पर प्रथम ह्यूमन ऑटोमिक पार्क, ये याद रखना, यही खुला प्रथम ह्यूमन ऑटोमिक पार्क किस अभ्यारण्य के अंदर? फुलवारी की नाली, ये इंपॉर्टेंट। और मानसी और वाकल दो नदियां परियोजना जो है, नदियां यहीं से गुजरती है। बस छोटी सी बात है, फुलवारी नाली तो याद रखिए उदयपुर। वाह सर, ये तो बड़ी सज्जन बात कर रहे हो, कर रहे हो क्यों नहीं हो, क्योंकि मन अभ्यारण्य में भी तो बताना है। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कित है? उदयपुर। बड़ा है, छोटो सो हो गयो। उदयपुर का महाराणा के टाइम पास करने खातर, शिकार करने खातर अठा तो अठे एक पहाड़ी है बांसदरा पहाड़ी, ये पहाड़ी पर दुर्ग बना दियो, एंजॉय लेने खातर अंदर समझो थे बात नहीं, दुर्ग बना दियो कौन सो सज्जनगढ़। और आसपास को एरिया चार पांच किलोमीटर में, ज्यादा बड़ो कौन साढ़े पांच किलोमीटर में, दूसरो छोटो अभ्यारण्य का इसका, बस दूसरा सबसे छोटा। और सज्जनगढ़ जैविक उद्यान भी है जो राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान है, बस वो याद रखियो, सज्जनगढ़ जैविक उद्यान अठी है बस। सज्जनगढ़ उदयपुर कोई विशेष अलग से इसमें बात नहीं है, नहीं है। वहां सर नॉर्मल सी बात है, याद रह जाए वो, इससे बाहर और कुछ नहीं है, रट लो इनको, क्योंकि मैं ज्यादा टाइम ही खातर कौन लगा रही हूँ, क्योंकि पढ़ोगा तो इतना टाइम लगा, तो बता दे थोड़ा याद रह जाए। सीता माता अभ्यारण्य, अच्छा क्योंकि पूरा डिटेल नहीं पढ़ोगा तो नाको लागा कौन टाबरो बोर हो या काम चाला हो नहीं। अठे सीता माता पहले तो टाबरो वो चित्तौड़गढ़ के अंदर हो, चित्तौड़गढ़ एक जिलो कट्यो प्रतापगढ़, विशेष रूप से तो ये दो ही जिलों के अंदर है, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़, लेकिन थोड़ो सो पार्ट उदयपुर में भी आवे और नयो जिलो सलूम्बर भी बन गयो, थोड़ो सो उदयपुर सलूम्बर विशेष थे चित्तौड़गढ़ याद रखियो और प्रतापगढ़ याद रखियो बस। उन्नीस सौ उन्यासी में बहुत बड़े क्षेत्र में वो चार सौ बाईस वर्ग किलोमीटर में बड़े क्षेत्र में। एक तो सह से सीता, सह से सांगवान, एक तो सांगवान वनों के लिए ये बड़ा ही फेमस है, वो याद रखना, सागवान वनों वाला एकमात्र अभ्यारण्य है।
एक वो एंटीलोप प्रजाति को जो नर हिरण को भेड़ल चौसिंगो वो भी अठे पाई जाए, दो ही अभ्यारण्य पाई जाए। इसी अभ्यारण्य में प्रतापगढ़ में एक बांध बना हुआ है, जाखम बांध, सरिंगी के जाखम नदी पर है, इक्यासी मीटर ऊंचो, राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध जाखम बांध। माता सीता से संबंधित है, सीता माता का यहाँ मेला भरता है कद? ज्येष्ठ अमावस्या को। ज्येष्ठ सीता माता है टाबरा का नाम लव और कुश, तो लव कुश नाम का अटकी है झरना है। सर्वाधिक जैव विविधता वाला अभ्यारण्य ये सांगवान वन है। सर्वाधिक औषधि भी अभ्यारण्य में हिमालय के बाद औषधि सबसे ज्यादा। और एक हिरण है चित्तल, इसे चित्तल की मातृभूमि भी कहा जाता है। सब विशेष बात उड़न गिलहरी, सब इंपॉर्टेंट, मसोवा बोले स्थानीय लोग। एक बार एग्जाम में बहुत शानदार प्रश्न पूछो कि उड़न गिलहरी किस पेड़ में रहती है? ये रहती है महुआ के पेड़ में। उड़न गिलहरी को मतलब आ किल्ड कांटी बोले आप मारे है। रेड फ्लाइंग स्वीकर पेंगुड़ा इंग्लिश नाम है मेरे को नहीं याद रहे। आप मतलब एक पेड़ दूसरे पेड़ पर छलांग मारे नहीं, अपने आप ने इतनी चौड़ी कर ले कि थोड़ी छलांग लंबी मार दी, यहाँ पैरासूट सो बना ले, जब उड़न गिलहरी कहने लग गया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ ली उड़न गिलहरियों का संरक्षण वो ये अभ्यारण्य। हिमालय पर्वत वाला सबसे ज्यादा जैव विविधता। अरे सर क्या बात है सर, क्या बात है जट्टे, क्या बात है, याद रहे जैसी के सर दोबारा रिपीट मारो, मारते कौन की मन की जोरा। सबसे पहले बताया सरिस्का, सरिस्का दो बताए, सरिस्का सरिस्का है, सरिस्का दोनों ही कहाँ है? अलवर के अंदर है, ये छोटा है सरिस्का है, वर्तमान में सबसे छोटा ए लाग गया छोटा होना ये है नाम कोई अभ्यारण्य पहले हुई कोई। फिर अलवर के अंदर है हरिया कबूतर है, हरियल पक्षी है, दो तीन मंदिर है। उसके बाद मैंने आपको बताया माउंट आबू, कोई बात नहीं है, सब याद है माउंट आबू वाला। फिर बताया कुंभलगढ़, तीन जिलों में एक कुंभलगढ़ है, एक रणकपुर है, दो नदियां निकलती है, चौसिंगा के लिए ये फेमस है, भेड़िया लोमड़ी अटक नहीं पाई जाए, जयसमंद वाला कोई जरूरी नहीं है, पहले से पढ़ा हुआ है। फुलवारी के नाल उदयपुर महाराणा प्रताप की कर्मस्थली, ह्यूमन एटॉमिक पार्क इंपॉर्टेंट चीज है। फिर सज्जनगढ़ है, दुर्ग है, बांसदरी पहाड़ी पर है, सज्जन सिंह ने बनवाया था इसे। फिर सीता माता है, प्रतापगढ़ और चित्तौड़गढ़ दो जिलों में है, इसमें जाखम बांध भी, सीता माता का मेला भी बढ़ता है, सांगवान वनों के लिए फेमस है, उड़न गिलहरियों की फेमस है, भेड़ल भी पाई जाती है। वो थोड़ा सो चार बातें नहीं है वहां। फिर है भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य, भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य, बस ऐसे शॉर्ट में ऐसे लिख दो, कहाँ है? चित्तौड़गढ़, आराम से याद रह जाएगी, नॉर्मल बात है, क्यों नहीं दो सौ एक वर्ग किलोमीटर उन्नीस सौ तिरासी में दर्जो मिलो, ए तो देखो को नहीं याद रह कोई तो, क्योंकि प्रत्येक की चीज याद कौन रख सका। एक तो घड़ियाल पाई जाए, घड़ियाल समझे, मगरमच्छ की इतनी आगे नहीं चोंच सी नहीं, घड़ियालों में प्रजनन स्थली आपा कैस का अपनो दर्जो है। चुलिया जलप्रपात भी है चित्तौड़गढ़ राजस्थान का ऊंचा जलप्रपात, घाटियां बहुत ज्यादा है भैंसरोडगढ़, मानदेसर पठार, नॉर्मल सी बात है, बस जगह जगह याद रखना, ज्यादा मत रखना। फिर अगला अभ्यारण्य है बस्सी, ये कहाँ है? ये भी चित्तौड़गढ़ में है। नाम नाम है अंगो तो बस चित्तल ज्यादा पाई जाए, जब कह दे चित्तल की चहल पहल, यानी थोड़ा बहुत चित्तल हटे दिख जाए और की करनी। अरावली और विंध्याचल पर्वतांग संगम पर स्थित है, इतनी सी बात है। वाह गुरुजी इतनी बात है और की इतनी इतनी बात है आगे तो। फिर है दर्रा अभ्यारण्य, जिसका हम जिक्र पहले कर चुके हैं। एकमात्र अभ्यारण्य जो राष्ट्रीय का दर्जा भी मिल गया, टाइगर प्रोजेक्ट भी चल रहा है, दोनों काम एक ही अभ्यारण्य में। कोटा झालावाड़ के अंदर पहले उन्नीस सौ पचपन घड़ियाला संरक्षण है, पहले जिक्र कर चुके हैं इसका, तो राज्य के अंदर भी है और राष्ट्रीय के अंदर ही है। फिर है जवाहर सागर, यो कित है गुरुजी? वो बिया तो जवाहर सागर थे देखियोगे वो डैम है गठे कोटा के अंदर, फिर वो थोड़ा सो बूंदी को क्षेत्र भी कवर करे है, चित्तौड़गढ़ भी करे है, लेकिन मेन कोटा के अंदर ही है, पचहत्तर में दर्जो मिलियो। एक नाम है जो आपने सुना होगा, जियोमॉर्फोलॉजी पार्क, जियो मॉर्फोलॉजी पार्क, ओके, वो थोड़ा सो नई बात है। इसमें एक ऐसा स्थान खोजा है जो पूर्णतः वनस्पति रहित है, जैसे सम है, बस वो थोड़ा सा कई बार पूछ ले जियोमॉर्फोलॉजी पार्क कहाँ है, यही है जवाहर सागर अभ्यारण्य कोटा के अंदर, घड़ियाला को संरक्षण दीजिए। और ये अभ्यारण्य में ही सर्प उद्यान बनाया गया था। सर्प उद्यान कहाँ है? कोटा। उत्तर भारत का पहला सर्प उद्यान कहाँ है? कोटा। बस बस, वाह सर क्या बात है, बस जल्दी कंप्लीट कर जाऊंगा, रिपीट मार ली थी मैं, एक बार बोल दियो था। आठ कर निकले कौन सी नदी? चंबल। जहां जहां से चंबल नदी गुजरती है उसे पूरा ही अभ्यारण्य बना दो। सबसे पहले कहां प्रवेश करेगी? कोटा, फिर ऊपर कहां जाएगी? <laughs> सर बूंदी, फिर सवाई माधोपुर, फिर करौली, फिर धौलपुर। अल्ले गुरुजी पूरी नदी ने और के रमाण में तो एकमात्र अभ्यारण्य जो तीन राज्यों के अंदर फैला है, एमपी, राजस्थान, यूपी, और इतना जिला के अंदर है। उन्नीस सौ उन्यासी में इन फिर आप दर्जो दे दियो। अब नदी के अंदर क्या है? घड़ियाल, लो घड़ियालों की शरणस्थली बोल दो भाई। तीन राज्यों में इस अभ्यारण्य में एक गंगा नदी में एक पाई जाए जगह गंगा डॉल्फिन बोले, बा गंगा डॉल्फिन अगर राजस्थान में कहीं पाई जाती है तो वो इसी के अंदर पाई जाती है। एकमात्र राष्ट्रीय जीव है ये गंगा डॉल्फिन, राष्ट्रीय जीव घोषित कर दिए। वाह सर क्या बात है, टेंशन ना ले। अगलो है रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, विष क्या के अंदर हुए सर? सांपा के अंदर हुए, लेकिन अजगर के अंदर भी होतो ही हो गयो जदी तो वो निकल जाए। वो सांपा खातिर इतना फेमस कौन जितो अजगरा खातिर है। कहें कहाँ है? विष की बूंद पड़े बूंदी के अंदर, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य बूंदी के अंदर अजगर की संस्थली है। र-, अब किए देखो थे।
रणथंभौर कहां पड़ता है? ये रहा सवाई माधोपुर, और फिर नीचे बूंदी। अब कई बार के बेटा ब्रो रणथंभौर अभ्यारण्य बाघ घूमतो घूमतो, बाघ का कोई एरिया थोड़ी, एरिया कुत्तों का होता है, शेरों का थोड़ी होता है। बाघ घूमतो घूमतो ही रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य में भी उठ जाता, दादागिरी उनकी कहीं जा सकते हैं। ये वास्ते बोला कि बाघा का छोटिया टाबर ठा जाए खातर बाघों का जच्चा घर बोली जाए। बाघों एकमात्र अभ्यारण्य जहां बाघ परियोजना नहीं है, फिर भी बाघ मिल जाएगा, रामगढ़ विषधारी। और अजगर की शरणस्थली, अजगर भी देखने लायक खतरनाक हो भाई साहब, पाइथन अजगर। और मेज नदी जो है वो इस अभ्यारण्य के अंदर से गुजरती है। चौथी बाघ परियोजना भी अब 2022 में शामिल कर ली है यहाँ, तो पहले ये बात थी रामगढ़ विषधारी टाइगर प्रोजेक्ट या टाइगर टाइगर प्रोजेक्ट और चलाऊंगा क्यों? क्योंकि टाइगर are पे आवे रणथंभौर भी शामिल कर गया टाइगर प्रोजेक्ट। क्षेत्रफल बढ़ो 1500 समथिंग वर्ग किलोमीटर है। बूंदी कोटा टाइगर प्रोजेक्ट है वो तो बहुत बड़े क्षेत्र में चल रहा है 1500 में, जो कम बूंदी कोटा भीलवाड़ा शाहपुरा क्षेत्र शामिल है। ये चौथा और बावनवा टाइगर प्रोजेक्ट चला है यहाँ, अंतिम यही चला राजस्थान के अंदर। अल्लाह कल हम इसे कंप्लीट कर देंगे अभ्यारण्य को, दोबारा रिपीट मार लेना, काम कंप्लीट। अभ्यारण्य को प्रश्न गलत नहीं हो जी, ये बोलते हैं कि हमारे सुभाष जी को पड़े ठे मारी फेंक के। Okay thank you.